इस वक्त की बड़ी खबर सामने आ रही है भारतीय जनता पार्टी से, जहां पर लोकसभा चुनाव की पहली सूची में दक्षिणी दिल्ली के दिग्गज नेता और सांसद रमेश बिधूड़ी का टिकट काटा गया है। जी हां, रमेश बिधूड़ी अब भारतीय जनता पार्टी की लोकसभा चुनाव में यहां पर दक्षिणी दिल्ली से चुनाव लड़ते हुए नजर नहीं आएंगे। इसके साथ साथ बात करें नई दिल्ली सीट की तो वहां से बड़ा झटका लगा है, मीनाक्षी लेखी का टिकट काट दिया गया है। बड़ी खबर आ रही है इस वक्त भारतीय जनता पार्टी की प्रेस कॉन्फ्रेंस से, जहां रमेश बिधूड़ी और मीनाक्षी लेखी को बड़ा झटका लगा है। दक्षिणी दिल्ली से रामवीर सिंह बिधूड़ी को टिकट पक्का किया गया है, तो दूसरी तरफ यह नई दिल्ली सीट से पूर्व केंद्रीय मंत्री स्वर्गीय श्रीमती सुषमा स्वराज की बेटी बांसुरी स्वराज को टिकट दिया गया है। तो बड़ी खबर सामने आ रही है, रमेश बिधूड़ी जिन्होंने दानिश अली पर विवादित टिप्पणी की थी, संसद में हंगामा हुआ था, उस दौरान दानिश अली को उन्होंने कुछ अपशब्द कहे थे। बसपा नेता दानिश अली को उस वक्त अपशब्द कहे गए थे और अब भारतीय जनता पार्टी ने उनका दक्षिणी दिल्ली से टिकट काट दिया है। वहीं मीनाक्षी लेखी जो कि दिग्गज नेता हैं, नई दिल्ली सीट से उनकी टिकट काटी जा चुकी है। बड़ी खबर इस वक्त की, भारतीय जनता पार्टी की पहली सूची में रमेश बिधूड़ी और मीनाक्षी लेखी का टिकट काट दिया गया है।